आज की वीडियो में मैं आपको fungi, fungus या कवक इसके एग्जाम्पल्स याद कराने वाला हूं सिर्फ दो मिनट में। तो देखिए, fungi को हमने चार क्लास में बांटा हुआ है या चार वर्गों में विभाजित किया गया है, जिनके नाम हैं फाइकोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज और ड्यूटेरोमाइसिटीज। ठीक है, जिनमें जो फाइकोमाइसिटीज हैं उसके एग्जाम्पल हैं म्यूकर, राइजोपस, जिसको हम ब्रेड Mould बोलते हैं। जब भी आप ब्रेड लाते होंगे तो वो जब आप किचन में उसको खुला रख देते हैं तो उसके ऊपर वाइट वाइट जो फफूंद जम जाती है वही है ये राइजोपस। ठीक है, इसीलिए इसको बोलते हैं ब्रेड Mould. अगला एग्जाम्पल है अल्ब्यूगो। ये पैरासाइटिक fungi होता है मस्टर्ड के ऊपर, मतलब सरसों के ऊपर ये पाया जाता है पैरासाइट के रूप में। अगला है एस्कोमाइसिटीज, जिसके एग्जाम्पल है पेनिसिलियम, Yeast जिसका एग्जाम्पल है सैकेरोमाइसीज, एस्परजिलस, क्लेविसेप्स, न्यूरोस्पोरा। ये बायोकेमिकल और जेनेटिक के एक्सपेरिमेंट में इसका उपयोग करते हैं। मोरेल्स और बफेल्स, ये दोनों खाने वाले कवक हैं। ठीक है, खाने वाले fungi हैं, इनको हम खा सकते हैं। अगला है बेसिडियोमाइसिटीज, इसके एग्जाम्पल है अगेरिकस, जिसको हम मशरूम बोलते हैं, जो आप खाते हैं, जो बाजारों में बिकता है वो यही होता है अगेरिकस कवक। अस्टिलेगो को हम बोलते हैं स्मट fungi, पक्सीनिया को हम बोलते हैं रस्ट fungi. ठीक है, अगला है ड्यूटेरोमाइसिटीज, इसके एग्जाम्पल्स हैं Alternaria, Colletotrichum, C O double L E T O T R I C H U M, Colletotrichum और ट्राइकोडर्मा। तो ये कंप्लीट एग्जाम्पल हैं आपकी एनसीईआरटी की बुक से fungi या कवक के। आपको दो मिनट में मैंने कंप्लीट करा दिए हैं। अब आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।